हेलो तो अल प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल और प्रेस दे बेल एकन फॉर मोर वीडियो उपडेट्स तुदे इस 18 दिसेंबर ऑफ 2020 इन इस फ्राइडे टुडे चलिए आज अनलेशी शुरू काने से पहले कुछ कोश्चेंस पूल लेते हैं आप उनका जवाब करमें से सानलीशी स्वीन कोई बीडे टॉ कर दाउत हूट हो या कोई भी डौट हो कोई वीडियो से दे वीडियो से ब्रविदि權 मोब आप वह जीर्क दो कमेंट सेक्षिन में पूच सकते हैं चलिए आज के ऐनलिए शुरू करते हैं ऐनलिए से सुन्सर्व करने से पहले आप हमारे टेलिगां मैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं के कि कोसिन ना 247 कि करते हैं इस लोग साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यह तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दी हुई है सब्सक्राइब देलिग्राम चैनल उसको क्लिक करके आप इसको डिरेक्ट हो जाएंगे और यहां पर एक जॉइन आप्शन आएगा यहां पर जोइन आप इसको तो यह आपके लिए हैल्फल हो सकता है बहुत जादा तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजे और क्यों कुछी भी ऐसाम की तैयारी कर रहेंगे तो वह आपके लिए as a current affair या English vocabulary के लिए हैल्फल हो सकेगा चलिए आज की analysis शुरू करते हैं पहली news देखते हम लोग चलिए आ तो यह जो फार्मस के पास एक constitutional right है कि वह continue कर सके इसको जिस तरह से वो कर रहे है प्रोटेस साइलेंट तो उसको इस तरह से होने दिया जाएगा उस पर अगर वह वोर्लेंस पर अगर वोर्लेंस पर कनवर्ट होगा तब उसके उपर एक्शन लिया जा सकता है वरना जिस दीसेंट वे से या पीसफुल में में प्रोटेस्ट चला है वो प्रोटेस्ट होना चाहिए और कहते हैं उस पर गौर्वर्मेंट डिसीजन लेगी कि वह एक्रिकल्चर लॉद वापस लेगी कि नहीं उस पर सुप्रीम कोड ने कहा कि हम डिसीजन नहीं लेंगे और जो प्रोटेस्ट की बात है हम प्रोटेस्ट को हटने के लिए डिसीजन नहीं दे सकते हैं क्योंकि किसी का भी राइट टू प्रोटेस्ट होता है हर किसी के पास राइट टू प्रोटेस्ट का फंडमेंटल राइट होता है तो इसलिए क्या गते सुप्रीम कोड ना इसा कहा उन्होंने कहा क्लेरिफाइ कि वह इंटरफेर नहीं करेंगे प्रोटेस्ट में और प्रोटेस्ट एक पार्ट है फंडमेंटल राइट का और यह एकसरसाइस कराया जासे थे सब्जेक्ट टू प कि जो प्रोटेस्ट चल आए अगर वो उसको कंटीनियू करने दिया जा सकता है अगर उसे पीसफुल वे में करें यह अगर वायलेश के लिए पहले जाएगा उसको ऊपर एकशिंग लिया जाएगा ऐसा सुप्रीम कोड ने कहा है तो उनकी हेरिंग में यह बात हुई है उस जो रिपील बाइद इसमें क्या गते हैं जो एक प्रोड रिजुट किया जाए और यह भी जो लॉट है इनको रिपील किया जाए इसमें क्या गते हैं जो एक चीफ निस्टर अर्विंद के जिवाल डेली के उन्हें ने कहा कि सेंट्र गॉवर्मन्न नॉट बिकप वर्स जन कि सेंट्र गॉवर्मन्न को बिटिशा से भी ज्यादा वर्स नहीं होना चाहिए जिन्हों ने इंडिया के पर रूल किया और इन फार्म लॉट जो लोग अपने तरह अपने बीजेपी एलेक्शन केंपेंड के फंड के लिए यूज करने वाले हैं ऐसा उन्होंने कहा है तो जो वेस्ट बेंगॉल की सीए में ममता बैना जी उन्होंने तीन आपकेस ऑफिसर्स को अलाओ नहीं किया कि वह सेंटर में जाए क्योंकि आपकेस ऑफिसर्स की ड्यूटी चेंज होती रहती कभी सेंटर बजाते हैं डेपिटेशन पर तो इसलिए कहते हैं जो चीफ ईसका रूल उसके तरहां सकता है कि Undertा करना चाहिए करा क्योंकि या जा सकता है तो पर लिए उस पर चान कि इंचन तोफन कर की उनहेंने कहा कि वो नहीं जुखने वाले जूरी किसी भी उनद फॉर्स या एक्सपैस्सेस्ट के सामने ऐसा उनका स्टेंट्में था जिली अगली न्यूस देखते हैं अगली न्यूस आति है कि स्ट्रेंदिनिक टाइस विद बंगलादेस आप प्रियोर्टी सेस्पी है कि हमारे पीम नरीन मुदी ने का जो बंगलादेस के साथ अभी मीटिंग हुई थी उन्होंने एक नेवरूट फर्स पॉलिसी की बात की कि बंगलादेस एक मेजर पिलर इंडियास के नेवरूट फ और जड़ा इन्हेंस करना चाहिए तो उन्होंने एकनोमिक टाइस को और इंप्रोव करने के लिए यह जो इनाउग्रेशन समिट थी वही थी अभी जो दो रेल लिंक है चिलाहती बंगलादेस और हल्दी बारी वेस्ट ब्रेंगॉल के बीच में जो रेल लिंक बनने वाला तभी हम एकनोमिक जो रिलेशन्शिप होती उसको और इंप्रूव कर पहेंगे ऐसा उनका कहना था तो यह इन जो इस तरह की डिलेशन बना चाहिए हम अपनी नेवरूट कंट्री जो है उनके साथ रिलेशन इस तरह से अच्छा और कर सकते हैं तो इस तरह की रेल लिंक जो अपलत है तो उनको फियर था एक्शों का जो इन विजिलेइंटी गरूप होता है जो वोकुषर होते हैं तो इस पर हम भ लोग देख लेता है इंटर डिइदे मेरेजँ व monstr cameras देख लेते हैं तो इस न्यूज में भाई दिया गया है कि उनको प्रोटेक्शन देने की बात की गई है देली हाई को ने काया कि यूपी के जो इंटरफेट कपल आया है उनको प्रोटेक्शन डेली में प्राइड होगी और पुई तरह से कोई एक्शन उनके उपर नहीं ले जब तक हाई कोटनी का डिसीजन नहीं आता है तो आम लोग देख लेते हैं इंटरफेट मेरेज़स को क्या आता है इंटरफेट मेरेज़स एक मैट्रोमानियल रिलिशन्शिप होता है बिट्वीन तू इन्वीजर जो डिफरें रिलिजिश फेट्स के होता है इनको अलाउ जाता है कि इसमें forced conversion होता है one of the spouses, mostly women's का होता है और as per the muslim personal law in order to get married to a non-muslim, conversion of religion is the only way कि Muslim personal law में भी यह है कि किसी भी अगर कोई muslim non-muslim से करना शाथा है शाधी तो उसे non-muslim को muslim में convert कराना होता है Hindu religion में भी ऐसा ही है कि जो भी who want to marry second time जिसे second time शाधी करना है उसे इस तरह के कई जो monogamic course होता है उसे पूरा करना होता है यह there is no provision regarding caste discrimination of children born out of such marriage और इसमें कोई caste determination नहीं होता है जो बच्चे पाइदा होते है उन messages से special marriage act 1954 भी इसमें compatible नहीं है इस back awareness of the society को compatible नहीं इसमें इसका way forward कहा है कि हमें in order to avoid inclusion of any further law there should be acceptance of the special marriage जो special marriage act 1954 है mental और social level में हमें उसे accept करना होगा right should be exploited conversion of religion for marriage only is not always कि right exploits होती है जहां जहां पर तो उनको देखना होगा conversion of religion for marriage only is not at all wise कि marriage के लिए सिर्फ conversion conversion कराना religion का यह अच्छा way नहीं है इसको रोकना होगा उसी पर यूपी को और्टरेंस आया है तो उस पर क्याकते काफी ज्यादा punishment भी है लेकिन क्याकते किसी के willingness से conversion होना वो तो ठीक है लेकिन सिर्फ marriage के लिए conversion करना वो सही बात नहीं है चलिए अगली न्यूज देखते है आज का पहला इडिटोर लाता है शैकल सेंट इस इसमें बात की गहीं जो इंडिया और यूके के बीच में एक relationship और dominate कर रहा है सा बहुत ज्यादा क्याते हैं इंप्रूफ कर रहा है दोनों के बीच में relationship बैस्या ना देखा कि अभी transition period खतम हुआ है यूके का और उसकी exit from EU European Union या Brexit से इस मन्त खतम हो रही है तो इस पर Boris Johnson की जो government है वो बन करी एक क्याकते हैं जो partnership है जो उसके outside its region वो क्याकते हैं उसको बढ़ा रही है कि उसकी relationship और improve करें जैसे हमने देखा कि अभी British foreign security Dominic Raab Delhi visit पर उन्होंने इंडिया-UK relationship को और improve करने की बा अगले साल उसके लिए उनको invite भी किया है तो Mr. Johnson जैसे head of the government है वो विजट करेंगे क्याकते हैं इंडिया में after the spread of COVID-19 तो एक तरह से bilateral जो विजट होगी है after Brexit ये करेगी importance जो इंडिया और UK की ties है जो relationship है उसको improve करने के लिए तो पूरे editorial में यही बात की गई है कि इंडिया-UK के relationship के बारे में कि उसको improve करने की बात की गई है इसमें कहा गया at last की एक नया chapter जुड़ेगा post COVID-19 world में जिसमें इंडिया की relationship UK countries के साथ improve करेगी जो ties है वो और इंप्रूव करेंगी और जो हमारी relationship improve होगी तो हमारे जो condition है जो हमारी ranking है वो भी इंप्रूव होने की chances है क्योंकि कोई भी वो लोग भी help करेंगे जो और भी countries है वो भी हमारे साथ relationship और अच्छा करना चाहेंगे तो ऐसी condition हो सकती है चलिए अगली editorial देखते है अगला editorial आता है इं agree reforms go back to the drawing board कि इसमें कहां कि जो agriculture reforms lag है उनको पहले जाके जो drawing board है जिस board ने इसे draft किया है उसके बार मे इसके बार में पूरे editorial बात की गई है कि उसको देखना होगा जो reforms इस तरह के होते है तो इसमें का जो intended beneficiary है often understand the realities of the system better policy makers need to build trust की जो policy makers है उनको एक trust बनाना होगा trust जो build करना होगा तभी वो realities of the system को जान पाएंगे और जो इसमें वही बात की गई है कि जो drawing board थे जो drafting board था इस reforms का उसको देखना होता कि क्या रियल्टी है farmers की उसके हिसाबसों से यह laws बनाने चाहिए तो इस पूरे editorial में यही बात की गई है चली अगले editorial देखते है अगले editorial आता है putting food at the center of India's nutrition agenda कि इस news में बताया गया है जो कि food को as a center medium जोड़ना कि इंडिया के जो nutrition agenda है उसमें क्योंकि अंडर nutrition needs a policy goal जो चिल्डर्न का अंडर nutrition होता है उसको एक policy goal की सख जरूरत है providing affordable access to quality food items की हमें जो एक food items मिलता है स्कूलों में भी सरकारी स्कूलों में खाना मिलता है लेकिन उसे quality food items में बच्चों को तो वह बहुजद important है कि उन्हें हर तरह का जो माल nutrition भी मिलना चाहिए जो माल nutrition की जो condition बनती जा रही है उसको control करने के पूरे एडिटर में यही बात की गई है कि जो कई अभियान चालू है portion अभियान जैसे है और कई अभियान इस तरह कि माल nutrition को control करने के portion अभियान में maximally भई है Prime Minister Overage Scheme for holistic nutrition अभियान तो इस तरह कि कई हमने Corona कहते हैं COVID-19 post world में भी जो अभी चल आया उसमें भी देखा है कि माल nutrition की बहुत जादा बड़े है क्योंकि जो lockdown हुआ था उसमें लोग को food खाना सही से प्रवाइड नहीं हुआ उसके कारण माल nutrition जो चोटे-चोटे बच्चे उनको माल nutrition की बहुत जादा दिक्कत हुई है तो इसमें वही बात की ग अंडर वेट अंडर nutrition के खारण अंडर वेट हो गए है हाइट फॉर एच वीट फॉर इस डैमेज हुआ है वीट फॉर एट और अंडर वेट हुए है और भी कई दिक्कते हुई है जिसके कारण यह पूरी बात की गई पूर एडिटोरल में यही बात की गई है चलिए अगल 6,974 और रिकवरी 33,291 तो काफी अच्छा रिकवरी रेट है हमारा लेकिन अभी भी इस प्रेड रोग चल लाए जिसको रोकने के लिए हमें सिर्फ रिकवरी नहीं एक वैक्सिन के बिज़रूरत है जो हमें इस प्रेड चेंड को रोग सकें तो इस न्यूस में बही बात की कि इंडिया का रिकवरी रेट काफी अच्छा है और इसको ऐसे इंप्रूव रखना है हमें और भी इंप्रूव कर सकें तो और इंप्रूव करना है चली अगली न्यूस देखते है अगली न्यूस आती है इस रो लॉंचे सैटलाइट फॉर कम्निकेशन की CMS01 जो राइट कि सब्सक्राइब करें और चेंट करेंगा हमारी सीवेंट और फ्रिक्वेंस स्पेक्ट्रम को और जो कई सर्विसें उनको इंप्रूव करें तो यह कम्निकेशन सटलाइट का फीलफू हो सकता है हमारे लिए चली अगली न्यूस देखते है अगली न्यूस आती है कि इसमें बताया गया कि क्या कि बहुत ज्यादा योगा जैसे आमने देखाएगी योगा डे पे तो होता ही अब लोग मैक्सिमम लोग योगा करते ही करते हैं कि अपनी हेल्थ के लिए अपनी डिसीज से कंट्रोल करने के लिए अपने एक तरह से कंस्ट्रेशन बनाने कई सब्सक्राइब करते हैं तो सेंटर ने कहा है कि वह रूस और रेगलेशन बनाएगी नई जो चैंपेंशिप होगी इसकी अब ये योगासन एक तरह से स्पोर्ट बन जाएगा और इसे ग्लोबली भी ले जाने की बात की गईगे इन चैंपेंशिप को तो इसमें बताया है क कि योगासन अब एक स्पोर्ट बन जाएगा और क्या किते हैं इसे इस्पोर्ट बनाना और एक ग्लोबल लेवल में ले जाना काफी बड़ी बात है और उसे करने में पुरी तरह से सेंटर वर करेगा चली अगली न्यूस देखते है अगली न्यूस आती है क्या किते हैं वोट स्टेप बैक सम्स्पोर जीरो जीरो डील वित रिश्या से इस तर्की तर्की का कहने है कि वो बैक अप नहीं करेगा एस फॉर जीरो जीरो डील जो रुश्या के साथ है उस पर तो जैसे हमने देखा कि उस ने संक्षिन किया काइट सा लौ उनके उपर तो कोई भी रुश्या से समान लेता है तो तो इसमें यहीं बात की गई तो तर्की ने कहा है कि वो एस फॉर टॉष apprendre का ब्स करेंख लेते हैं इस फॉरुरु जिरो यहीं कैना टॉस का और बत्रूस को सबस्कुर्ण जैसे इरान, North Korea और रॉस्या पर है, इंक्लूट करता है, संंक्षिन गिंगेंस कंट्रि जो इंगेंज होती है, इस सीग्निफिकेंट ट्रांजिक्षिन विद रॉस्या डिफेंस और इंटलड़ीजन के जाता है, जो कंट्रिज़ रॉस्या के साथ निका डिफेंस और से भी जो स्काई की एनमी जैसे एरो प्लेंस हैं जो फाइट जैट से उनको भी टेक्डाउन कर सकता है ग्राउंट से यह इस नोंस अस रश्यास मूस्ट एडवांस लॉंग रेस सर्फिस्टु एयर मिसाल से डिफन सिस्टम और इसका कैपे बेल है जो कैकते ही बॉम बैट कर स इंडिया को भी एक तरह से पुरी तरह से वेल एकुप्ट होना होगा जो नेवरी थैंक से उनसे बचने करें जैसे चाइन हो गया पाकिस्तान जिनके पास पाकिस्तान को 20 फाइटर स्क्राइट रॉंस है अपग्रेटर एफ 16 से इंडक्टिंग जी 17 फ्रम चाइन जो चाइन इंपोर्ट के गए और चाइन ने भी कई 1700 फाइटर से इंक्लूडिंग 804 फोर्ट जेनरेशन फाइटर सो काफी अच्छी रेंगा इनका भी डिफेंस सिस्टम काफी अच्छा है चाइना का और पाकिस्तान का भी है अच्छा जो चाइन तो देता रहता है उनको चाने के चाहिए लेकिन USA के कारा वह अभी ले नहीं 12 अरशा से असे बात की गई है तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू विर मैच अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और प्लीज लाइक बटन जुरू दबाते हैं थैंक्यू थैंक्यू कि टको की मैच जब हाइक्टने कार दिबन को सब्सक्राइब कर दाने से बातके हैंक्यू जैंक्यू है था क바 देना ही वे जैंक्यू 5-100-100-60-70-60 थे धर वेलामось का वे तो चैसे प्लाइब कर देना एंक्यूू 7-100